तो आप देखेंगे साउथ पार्ट ऑफ बिहार कल और परसों दो दिन के लिए हम लोगों ने ऑरेंज Alert इशू कर रखा है।
जी। हम्म हम्म।
और ख़ास करके जो गया, औरंगाबाद, रोहतास, कैमूर, बांका, जमुई, इन सब जिलों में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है।
तो क्या बारिश के साथ थंडर एक्टिविटीज भी होंगी?
बिल्कुल, अभी जो रेनफॉल आपको देखेंगे ना आज और कल परसों तीन दिन जो रेनफॉल होंगी उसमें थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ भी होंगे उसमें।
जी।
तो हाँ, तो जिसको हम लोग वज्रपात कहते हैं, लाइटनिंग, हाँ लाइटनिंग एक्टिविटीज़ भी आपको देखने को मिलेंगी।
अच्छा। वज्रपात, जी जी जी। नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बिहार में मौसम ने पलटी मारी है और मौसम का मिजाज अचानक से बदल गया है। आपको बता दें कि बिहार के 19 जिलों में बारिश होने की संभावना है। बिहार की राजधानी पटना में भी सुबह से बादल छाए हुए थे और अभी पटना में झमाझम बारिश भी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि इसको लेकर Mausam Vibhag ने भी बड़ा Alert जारी कर दिया है। तो हमने भी इसको लेकर मौसम वैज्ञानिक आशीष कुमार जी से बातचीत की है, तो जरा सुनिए उन्होंने क्या कुछ बताया है। तो इस वक्त हमसे बातचीत करने के लिए मौसम वैज्ञानिक आशीष कुमार जी हैं। तो सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
Thank you.
जी, जैसा कि हमने देखा है कि अचानक से अभी झमाझम बारिश होनी शुरू हो गई है, तो सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये जो बारिश है, ये बारिश कब तक बनी रहेगी?
देखिए, आज जो पूर्वानुमान जानी अभी वाली बारिश की अगर बात करें तो आ, जो है ये स्क्वाल लाइन पास हो रहा है जिसमें कहते हैं थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ होते हैं, सीरीज ऑफ थंडरस्टॉर्म।
जी। जी।
तो ये अभी जो है ख़त्म हो जाएंगे दस आधे घंटे के अंदर में, तो ऐसी बारिश।
ठीक है।
लेकिन अगले पाँच दिनों की हम पूर्वानुमान की बात करें तो राज्य में अनेक हिस्सों, खास करके पूर्वी और south part of the Bihar, अगले पाँच दिनों तक आपको आइसोलेटेड हैवी रेनफॉल आपको देखने की, जी हाँ, भारी बारिश होने की संभावना है अनेक जिलों में।
जी। हम्म। हैवी रेनफॉल होने वाली है। जी जी, अनेक जिलों में।
जी।
अच्छा अच्छा, जैसे कि Mausam Vibhag ने बड़ा Alert भी जारी कर दिया है, तो हम जानना चाहेंगे कि कहाँ कहाँ पर रेड Alert, कहाँ कहाँ पर ऑरेंज और कहाँ कहाँ पर येलो Alert जारी हुआ है?
अभी हम लोगों ने ऑरेंज Alert इशू किया है कि आज हेवी रेनफॉल है, उसमें येलो Alert होता है, और जब भारी बारिश होती है, बहुत भारी बारिश, वेरी हेवी रेनफॉल, तो हाँ नहीं, ऑरेंज Alert करते हैं हम।
जी। जी। तब रेड Alert. अच्छा।
तो आप देखेंगे साउथ पार्ट ऑफ बिहार कल और परसों दो दिन के लिए हम लोगों ने ऑरेंज Alert इशू कर रखा है।
जी। हम्म हम्म।
और ख़ास करके जो गया, औरंगाबाद, रोहतास, कैमूर, बांका, जमुई, इन सब जिलों में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है।
बहुत भारी बारिश होने की संभावना है।
हाँ, वेरी हेवी रेनफॉल होने की संभावना है, जो कि जैसे 12 सेंटीमीटर से लेकर के 20 सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल कहते हैं उसको, हेवी वेरी हेवी रेनफॉल, तो वो होने की संभावना है।
जी जी। अच्छा।
और इसी को लेकर के हम लोगों ने ऑरेंज Alert इशू कर रखा है।
और येलो Alert भी इशू किया है?
जी, येलो येलो Alert हम लोगों ने इशू कर रखा है। एक तो हम लोगों ने कर रखा है कि थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ आपको देखने को मिलेंगे, जो लाइटनिंग होती है, वज्रपात जिसे कहते हैं, तो लगभग राज्य के अधिकांश हिस्सों में आपको देखने को मिलेंगी, उसके लिए कर रखा है।
जी जी। जी जी जी। हम्म हम्म।
और दूसरी जहाँ पे हेवी रेनफॉल है, मतलब अनेक जिलों में खास करके उसी सटे हैं, तो उनमें उनके लिए हम लोगों ने येलो Alert जारी कर रखा है।
जी। जी जी। अच्छा, पटना में भी Alert जारी हुआ है?
हाँ, पटना में अभी थंडर स्टॉर्म के लिए किया था और कल और येलो Alert है इस, हाँ हेवी रेनफॉल के लिए हम लोगों ने परसों पटना के लिए कर रखा है जारी।
कौन सा Alert जारी हुआ है? येलो Alert है जी। अच्छा, मतलब परसों पटना में जबरदस्त बारिश होने वाली है, हैवी रेनफॉल होने वाली जी।
और हाँ, ज़बरदस्त नहीं, हेवी रेनफॉल है जो कि हाँ इसका होता है कि छः सेंटीमीटर से लेकर के बारह सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल होने की संभावना।
तो क्या बारिश के साथ थंडर एक्टिविटीज भी होंगी?
बिल्कुल, अभी जो रेनफॉल आपको देखेंगे ना आज और कल परसों तीन दिन जो रेनफॉल होंगी उसमें थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ भी होंगे उसमें।
जी। अच्छा,
तो हाँ, तो जिसको हम लोग वज्रपात कहते हैं, लाइटनिंग, हाँ लाइटनिंग एक्टिविटीज़ भी आपको देखने को मिलेंगे।
वज्रपात, जी जी जी, ठीक है। लेकिन एक सवाल ये भी जहन में आता है कि कल हमने देखा था कि लोग गर्मी से परेशान हो रहे थे, आज हमने देखा कि अचानक से मौसम ने पलटी मारी, मौसम का मिजाज बदला और अचानक से झमाझम बारिश भी शुरू हो गई। तो हम जानना आपसे ये चाहेंगे आशीष जी कि अचानक से इतना जल्दी क्लाइमेट चेंज कैसे हो रहा है?
ये क्लाइमेट चेंज नहीं होता है, वेदर सिस्टम जो होते हैं ना इस तरह के होते हैं, जैसे थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ होते हैं जो उनका लाइफ ही तीन घंटे का होता है, मतलब इतने देर में बनते हैं, बारिश कराते हैं और ख़त्म हो जाते हैं।
जी। हम्म।
तो ये जो भी आप रेन देख रहे हैं, जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन के इम्पैक्ट में जो भी रेन हो, इधर थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ हो रहे हैं, तो इनका लाइफ ऐसा ही होता है कि वो हीटिंग होते हैं, टेम्परेचर बढ़ते हैं, मॉइस्चर रहती है और कंडीशन होते हैं इस तरह के कि अपड्राफ्ट के लिए, तो ये रेनफॉल जो है आपको देखने को मिलते हैं, अचानक से आपको देखने को मिलेंगे।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। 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 अचानक से। अच्छा, एक आखिरी सवाल आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि पाँच दिनों तक तो आप कह रहे हैं कि बारिश होती रहेगी, बारिश की संभावना जताई है, लेकिन ये बताइए क्या पाँच दिनों बाद लोगों को वापस से वही उमस वाली गर्मी झेलनी पड़ेगी?
आ, देखिए ये जो पूर्वानुमान जारी किया जाता है पाँच दिन के लिए होता है और उसके बाद फर्दर दो दिन हम आउटलुक देते हैं।
जी। जी।
तो अभी पाँच से छः दिनों तक इसी तरह की वेदर रहेंगे, सात दिन उसके बाद हम अपडेट करेंगे आपको।
अपडेट करेंगे।
हाँ, thank you.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आशीष जी बात करें। तो सुना आपने क्या कुछ बता रहे हैं मौसम वैज्ञानिक आशीष कुमार जी। देखिए, साफ-साफ कह दिया है कि पांच दिनों तक इसी तरह से बारिश की संभावना है। साफ-साफ कह रहे हैं कि पांच दिनों तक ऐसे ही झमाझम बारिश होगी और बारिश के साथ थंडर एक्टिविटी यानी कि वज्रपात की भी पूरी संभावना जताई है। तो अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है, लेकिन एक बात तो तय है कि लोगों को अब उमस वाली गर्मी से निजात मिलती हुई नजर आ रही है। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।